खूंटी में सोना मिलिये गया है घुमला में हिरा का चांस मिलिये गया धनबात बुकारों तो छोड़ दीजिए जाएगा तो कोशिच किजिए उपरे उपरे रॉपलन लेके जाएगा जमीन में जगा भी नहीं धनबात बुकारों बचेगा इतना कोई लागा खाधान बन के अग्या करता हूं मैं रिषार्च करके रखता हूं जिस चित्र में जाता हूं के पंद नहीं है अब हमारा ये भी कारण होगा को उनके नाम पर ने जी श्कूल अस्पाल बी नहीं होगा गाउल और कुछ बच्चों को पढ़ाता था मुझे पढ़ाना पसंद्था था इस पढ़ना और खेलना बड़ा रूची था जो इतने विधायक हैं स्पीकर हैं मंत्री हैं उनका बेतन करती है राज सरकार करती है उसके बेतन में कटोती की जाएगी और पूरी तर निरस्त किया जाएगा ऐसे पांच साला विधायक रहे कोई तीर्व नहीं मार किया है आपको प अधिवासी रहते हैं उनकी चिंता किजिए आप अपने परिवार की चिंता करते हैं आपका परिवारी के वला अधिवासी नहीं है उसकी अलाव अधिवासी के रूप में सुची बद्ध है उनकी चिंता करें उनके उनके जो नियम कानून है उनकी चिंता करें आज को लहनि समझते उनसे हमारे इंटर्नल फिलिंग्स नहीं होता है वह हमारे साथ पसोव जैसा दुरुवेवार करते हैं जिसकारण आज ये भयाव इस्तिति उत्पन हुई है कि वह लोग अलग राष्ट की मांग कर रहे हैं मैं मानता हूं कि समयधानिक राष्ट की अंतरगात ये मांग बेतित होगा इसकी कोई गारेंटी नहीं है और टाटा जमसेद पूर चायवासा का जो स्तिति होगा आने वाले 20 सालों में आप लोग भी जिवईत रहेंगे हम भी जिवईत रहेंगे देखेगा दुरलब भी स्तिति रहेगी यहां का सोर्ण रेखा नदी का पानी यहां के दल्मा पहार सारे चीजों को लेए लोग संकट में लागे खड़ा करेंगे क्योंकि बेपारी के मत्रब के बहुत लाब कमाना होता है नदी दुसीत हो यह पहार संकट में आए उनके लिए मानवता नहीं होती है इसलिए आज बेपारियों का अतिकर्मन को रोकना होगा आज इस चीज़ को रोकना होगा इसके लिए बहतर करून वनाना होगा जब सी एंटी एक्ट होने के बावजुद भी राची में लगबर आखड़ा है चार हजजार से ज्यादा की संक्या में पिछे दस सालों में आदिवास्यों के जमीन के मामले में हत्या हुई है सोच के देख से चुपी नहीं है हम मानते हैं यह लुक्टांतरिक भारत हैं यह समेधानिक भारत है लेकिन आपको इस बात को इसकी मानना होगा यह कानूने कब की है यह वह रहां करना क्या करना ना जो भारत के लोग थे किसान बर्ग मैकस्मूम किसान बर्ग उनको मार पीट कर उन्हें डरा धंका कर रेविदियू को कलेक्ट करना तो ही तो मैं यह विस्टाक मैं बिरोदी नहीं पांच कमीशनर है ऐसे सब्सक्राइब करने लिए अपने लिए अपने देश को फुल मने बढ़ाने के लिए हमारे सब कुछ लूट के ले गए चाहे कोई निर का हिरा हो या लगबग हजारों की संख्या में लुटा गया सोना हो तुँ वेबस था है चल रही है आज अभी धारन के लिए अब अभी खेती बारी का दिन है लोगों का खेत में अभी भी धान है क्या अगर कोई किसान अप् लेकिन अगर लोगतांतरीक भारत है तो यह करना चाहिए लेकिन अगर वही कोई कंपणी यह कहेगी कि आज 20 लोग मेरे कंपणी में धर्ना देने आ रहे हैं वहां करफ्यू लग जाएगा वहां माहोल बन जाएगा कि धर्ना देने वाले आतंक वादी है और स्पी महरदय उ आज बनी करने कि लिए लाजार वी पुलिस के संख्याम पहुच जाएंगे अगर डर होगा, अगर किसी आम आपमी को डर होगा, वहाँ पर सासनलेट से पहुंचती है, अगर किसी पदादीकारी कुछ है, GM रहे, या फिर कोई हाई रेंक का उच्छ अदिकारी रहे, पुलिस उसकी सुरक्षा में पहुंच जाती है, कि पुलिस जो इंडियन पुलिस एक को ही लोग है, उच्छ अधिकारियों को आगर आप घेरिये, तुरंट पुलिस पहुंच जाईए, आप लाथी चार्ज कर देगी, और आप इस इंडिया कंपणी यानि ताटा कंपणी पहुंच जाईए, अधानी कंपणी पहुंच जाईए, पुलिस आज भी फारिंग कर बहले मैं नना सब आलक हूं, लेकिन मेरी वीचार भाराव को आप काट नहीं कर सकते हैं, इसलिए आज भारत के समिधान में एक संसोधर होना चाहिए, किसानों के लिए पूरा भाग होना चाहिए, अभी 22 भाग हमारा मूल रूप से, कुल पची से, एक भाग किसान के लिए आप सभी समिधान के ज्याता हैं, चुकि आप लोग न्यूजबाल हैं, और न्यूजबालों को हमें से एकाडमिक मानता हूं, एक भी आर्टिकिल है, जहां किसान का पूर्ण जिक्र है कहीं नहीं है, आर्टिकिल अर्टालिस में जिक्र है, उसके बाद कुछ राज की अनु परदुसरन को फिर नदी में छोड़ना है, इस चीजब कोई समयता है नहीं है, ना कोई आवाज उठाना चाहता है, क्यों उठाएगा भाई, सबका रोजी रोटी चलता है, अभी मानने मुख्य मंत्री की बात करता है, मैं संबान करता हूं, एक अंधुरन कारी के पुत्र ह हैं, से बुसरन के पुत्र हैं, लेकिन ये भी सच्चाई है, जब हाली फिलाल उनकी एक दूर की रिष्टिदार की बाहन का विबात था, टाटा ने 80 लाग रुपे से लाइटिंग का खर्चा दिया था, बताए माने निमुख्य मंत्री टाटा को कैसे आँख दिखाएंगे कैसे आँख दिखाएंगे लोजी के लिए बताइए, तो मेरे करने का मतलब है, चाहे राज की बात हो या देश की बात हो, अगर चाहते हैं कि किसान बचा रहे, अगर चाहते हैं आदिवासी बचा रहे, उसके लिए नित्त ऐसा होना चाहिए, जो टाटा की चंदे से चुन लक्ष कर देते हैं सांसद लोग का मुझ बंध हो जाता है तो यह चीज़ें समझना होगा आज अगर देश इन चीज़ों को नहीं समझता है तो हम भी जिन्दा होंगे आप भी जिन्दा होंगे 20 साल बाद इस दिदि देखिएगा क्या होगा जारकांडे खंडर के रूप में परिवत्तन हो जाएगा खोंटी में सोना मिलिये गया है घंबाद बुकारों तो छोड़ दीजिए जाएगा जमीन में जगा भी ने धनबाद बुकारों बचेगा इतना कोई लागा खाधान बन चुका है किसके लिए वाई क्या उन्नतिक या देश ने कितनी समानता ही कितन करन चाहिए अब यह हम से कम सम्भान के साथ जी लेगी या तो हमारे नसीब में बेसर्मी होगी या तो बलिदान, यहां वनीदान है को यह अगर हम लोग नहीं नहीं लड़ पाते हैं इसनल यह का जा म हम वास्त je सदने जाने जाने के इसदे तैयरी कर रहा है еёiji समय को पूरीशस्य-चिर्ट है के रखता हूं मैं जिस्षित्र में जाता हैं इसलिए मैंने इस भविष को आपके शामने रखा है और प्यच्ड operate को धब MARC 가자 आप प्यारखन के लोग क्या ग्राइंगे यह अनुपर करता है इसलिए कि मैं कहूंगा अगर नेत्रूत बेजे किसी से भीजे और नहीं रोक पाते हैं तो आने बाले दिन हमारी इस्थिती बहुत भयाब़ होने बानी हैं यह अचानक सबसे पहली बात अभी भी लोग एक सवाल करते हैं कि आपके पार्टिकर रेश्चन क्यूं नहीं हैं वह तक हम से पहले बता दें हम लोग ने पॉलिटिकली इच्छा नहीं रखा था कि हम लोग को पॉलिटिक्स में जाना है एक छोटा सांदोलन था पढ़ने वाले छात्र थे मेरा एक्जाम पुस्ट पन हो चुका था इसलिए उस आंदोलन में चले गए और गेड़ सालों तक लगभग स आउप ही आभास नहीं था कि हम लोग को करना हो तो करना होता यावन का सामने होता है इसे को समझञ नहीं है और जैनी जायर सी बात18 के चुना दिल्र चाहँगा दिल्ली में क्या हिस्तिती है लोग सब्सकुंड़ हाता है साथ की साथस्ट किसको जाती है और जब भीधान सब आता है तो सतर में सरसर सीटे बिजएP के उल्टा जाती है यह दिल्ली नहीं है जरकंड अगर यह दिल्ली होता तो कसम से फूर है 24 में लोग समझे वह जब लोकसम में जाते हैं तो सारी सिटे NDA लेकिन जब भीधान सब एक सब्सक्राइब करद या डिलागी दिली लोग मांणा वही लोग लेकिन में इस वह पासी थिशचा स्बुसाइब यूप अकेले उत्रेंगे तो ये स्वार्थीन यह उत्र खांके склад लोग परियास क्या करेंगे कि सबसे पहली बात जो विचार धारा हमारा मेल खाएगी अगर मान की चलिए माजसू या कोई शेत्रे दल हमारे साथ सब देखाना चाहिए थोड़ी देर के लिए तो सबसे पहले उनकी जो विचार धारा है उनके आपके पास सो एकर जमीन है और कहें ना कहें दोसी हैं उन्हें जिस उमीद के साथ अचे बात बताई मैं एक साधन सा लड़का ना मेरी कोई पहचान थी दो साल पहले एक चोटा सा गाउं पिटबॉल का मैदान मुझे खिलना पसंद था और कुछ बच्चों को पढ़ाता था मुझे पढ़ाना पसंद था मैं बकाईदा इसलिए दो घंटी एक हाई स्कूल में जो सरकारी था मैं फिड़ी पढ़ाता था मैं वहां के प्रिंस्पल को बोलके मैं वहां निसुल सिच्छा दाम देता था यानि मुझे पढ़ना और खेलना बड़ा रूची था यानि अगर हमारे नेत्यूत करता अगर भावी के जो बाप बनते हैं वह कभी बच्चे होते हैं हमारे जो युबाह है इनमें राजनितिक समझ थोड़ी सी बाकी लोग की तुलना में कम है लेकिन इसका मतलब यह नहीं हम लोग प्रक्षिक्षन के माध्यम से अनुभवी लोगों को जब हमारे साथ सामील हो रहे है और जिसे लोग सभा का चुनाओं के बाद हम लग भग 45 दिनों का प्रक्षिक्षन देंगे और बकाइदा सभी जीलों में देंगे सभी परखंडों तक हम लोग पहुंचकर प्रसिक्षन देंगे और इसके साथ मुझे लगता है कि बहतर इस्तिती में होंगे सब्सक्राइब करें कि यह कुछ कुछ कानूने की जो नाम पर नेजी स्कूल नेजी अस्पताल भी नहीं होगा जी जारखंड में मैक्सिमम जो नीजी विद्ध्याला हैं यह इसलिए हम लोग चाहेंगे कैसा बिधायक बने कि जो एम पी मेले वह तो लाब लेकिन अब उनके नाम पर यह उनके फैमिली के नाम पर नीजी विद्ध्याले नीजी अस्पताल भी नहीं होगा नीजी मौल भी नहीं होगा तभी आप विधान समय आई आप सेवा करने के लिए हैं तो इन चीजों को हम लोग लेकर आएंगे उसके बाद राज सरकार की अ सामने रखेंगे जो बहुत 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 तरीके से राज जी के लिए हितारते में काम आएंगे